राधे राधे दोस्तों दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं दोस्तों, कमेंट करके ज़रूर से बताएं। आशा करती हूँ स्वस्थ और मस्त होंगे। दोस्तों आज हम बात करेंगे सावन कृष्ण पक्ष एकादशी की। savan Krishna paksh ekadashi को कामिका एकादशी कहते हैं। तो कामिका एकादशी के व्रत वाले दिन आप एक दिन पहले से नियम लागू हो जाते हैं, वो नियम की वीडियो मेरे चैनल पर पड़ी है, आप उसको सर्च करके ज़रूर से देख लीजिएगा। तो जिस दिन आपका व्रत हो, कामदा एकादशी ए, कामिका एकादशी हो, उस दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठें, स्नान करें, मंदिर साफ करें और भगवान को गंगा जल या पंचामृत से स्नान कराएं। और उसके बाद आप भगवान का अच्छा सा श्रृंगार करें, फूल माला चढ़ाएं, भोग लगाएं, आरती करें और विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें, विष्णु सूक्त का पाठ करें, जो जितना हो सके आप उनकी पूजा पाठ करें। और दिन भर अपने मन में याद भगवान को स्मरण करते रहें, ओम नमो भगवते वासुदेवाय बोलते रहें। और इस दिन आप फलाहार का ही प्रयोग करें, फल का खाएं, आप, आप फल से बनी हुई चीज़ों का खाएं, जैसे कि कूटू सिंघाड़े के आटे से बने पकवान भी आप खा सकते हैं। तो इस तरह करके पूरा व्रत कीजिए। और व्रत की वीडियो भी, व्रत में खाने वाली चीज़ों की वीडियो भी इसी चैनल पर पड़ी हुई है, आप उसको ज़रूर से देख लीजिएगा। तो वीडियो स्टार्ट करते स्टार्ट करने के पहले आपसे मैं कहना चाहती हूँ कि मेरे यूट्यूब चैनल पर यदि आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कीजिएगा और कमेंट में वो नमो भगवते वासुदेवाय राधे राधे जरूर से लिखिएगा। दोस्तों एकादशी की कथा को स्टार्ट करते हैं। तो इस एकादशी को कामिका एकादशी कहते हैं। कुंती पुत्र श्रेष्ठ धनुर्धर अर्जुन बोले, हे भगवान, मैंने आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष की देवशयनी एकादशी का सविस्तार वर्णन की सुना। अब आप मुझे श्रावण मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी की कथा सुनाइए। उस एकादशी का नाम क्या है तथा इसकी विधि क्या है, इसमें कौन से देवता की पूजा होती है, इसका व्रत करने से मनुष्य को क्या फल प्राप्त होता है। श्री कृष्ण भगवान बोले, हे अर्जुन, मैं सावन मास की पावन एकादशी की कथा कहता हूँ, ध्यान पूर्वक सुनो। एक समय इस एकादशी की पावन कथा को भीष्म पितामह ने लोकहित के लिए नारद जी से कहा था। एक समय नारद जी ने कहा, हे पितामह, आज मेरी श्रावण के कृष्ण पक्ष की एकादशी की कथा सुनने की इच्छा है, अतः आप एकादशी की व्रत कथा सहित सुनाइए। नारद के वचनों को सुनकर भीष्म पितामह बोले, हे नारद जी, आपने अत्यंत सुंदर प्रस्ताव किया है, आप ध्यान लगाकर सुनिए।
सावन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम कामिका है। इस एकादशी की कथा सुनने मात्र से ही वाजपेयी यज्ञ का फल मिलता है। कामिका एकादशी के व्रत में शंख, चक्र, गदाधारी भगवान विष्णु की पूजा होती है। जो मनुष्य इस एकादशी को धूप, दीप, नैवेद्य आदि से भगवान विष्णु की पूजा करते हैं, उन्हें गंगा स्नान के फल से भी उत्तम फल मिलता है। सूर्य या चंद्र ग्रहण में केदार और कुरुक्षेत्र में स्नान करने से जो पुण्य मिलता है, वह पुण्य कामिका एकादशी को विष्णु भगवान की भक्तिपूर्वक पूजा करने से मिल जाता है। सावन मास में श्री विष्णु भगवान की पूजा करने का फल समुद्र और वन सहित पृथ्वी दान करने के फल से भी अधिक होता है। व्यतिपात में गंडकी नदी में स्नान करने से जो फल मिलता है, वह फल भगवान की पूजा करने से मिलता है। संसार में भगवान की पूजा का फल सबसे अधिक है। अतः भक्तिपूर्वक भगवान की पूजा न बन सके तो श्रावण मास के कृष्ण पक्ष की कामिका एकादशी का व्रत अवश्य करना चाहिए। आभूषणों से युक्त बछड़ा सहित गौदान करने से जो फल मिलता है, वह फल कामिका एकादशी के व्रत से मिल जाता है। जो उत्तम द्विज सावन मास के कृष्ण पक्ष की कामिका एकादशी का व्रत करते हैं तथा श्री विष्णु भगवान की पूजा करते हैं, उससे समस्त देव, नाग, किन्नर, पितृ आदि की पूजा हो जाती है। इसलिए पाप से डरने वाले व्यक्ति को विधि विधान सहित इस व्रत को करना चाहिए। संसार सागर तथा पापों में फंसे हुए मनुष्य को इनसे छूटने के लिए कामिका एकादशी का व्रत करना चाहिए। कामिका एकादशी के व्रत से समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। संसार में इससे अधिक पापों को नष्ट करने वाला कोई और उपाय नहीं है। हे नारद जी, स्वयं भगवान ने अपने मुख से कहा है कि मनुष्यों को अध्यात्म विद्या से जो फल मिलता है, उससे अधिक फल कामिका एकादशी का व्रत करने से मिल जाता है। इस व्रत के करने से मनुष्य को न यमराज के दर्शन होते हैं, न ही नरक के दुख भोगने पड़ते हैं। वह स्वर्ग का अधिकारी बन जाता है। जो लोग इस दिन तुलसी दल के भक्तिपूर्वक श्री विष्णु भगवान की पूजा करते हैं, वे संसार में सागर में रहते हुए भी इस प्रकार अलग रहते हैं। जिस प्रकार कमल पुष्प जल में रहता हुआ भी जल से अलग रहता है। भगवान की तुलसी दल से पूजा करने का फल एक भार स्वर्ण और चार भार चांदी के दान के फल के बराबर है। श्री विष्णु भगवान रत्न, मोती, मणि आदि आभूषणों की अपेक्षा तुलसी दल से अधिक प्रसन्न होते हैं। जो मनुष्य भगवान की तुलसी दल से पूजा करते हैं, उनके समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। हे नारद जी, मैं भगवान की अत्यंत प्रिय श्री तुलसी जी को नमस्कार करता हूँ। तुलसी जी के दर्शन मात्र से मनुष्य के समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं और शरीर के स्पर्श मात्र से मनुष्य पवित्र हो जाता है। तुलसी जी को जल से स्नान कराने से मनुष्य की समस्त यम यातनाएं नष्ट हो जाती हैं। जो मनुष्य तुलसी जी को भक्तिपूर्वक भगवान के चरण कमलों में अर्पित करता है, उसे भक्ति मिलती है। जो मनुष्य इस कामिका एकादशी की रात्रि का जागरण करते हैं और दीप दान करते हैं, उनके पुण्यों को लिखने में चित्रगुप्त भी असमर्थ हैं। जो मनुष्य एकादशी के दिन भगवान के सामने दीप जलाते हैं, उनके पितर स्वर्ग लोक में अमृत को पान करते हैं। जो मनुष्य भगवान के सामने घी या तिल का तेल का दीपक जलाते हैं, उनको शूर लोक में भी सहस्त्रों दीपकों का प्रकाश मिलता है। प्रत्येक मनुष्य को कामिका एकादशी का व्रत अवश्य करना चाहिए। इस व्रत को करने से ब्रह्म हत्या आदि के समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं और इस लोक में सुख भोग कर अंत में वे विष्णु लोक को जाते हैं। इस कामिका एकादशी के महात्म्य के श्रवण व पठन से मनुष्य स्वर्ग लोक को जाते हैं। भगवान विष्णु सर्वोपरि हैं। वे अपने भक्तों की निश्चल भक्ति से सहज ही प्रसन्न हो जाते हैं। तुलसी जी भगवान विष्णु की प्रिया हैं। भगवान हीरे मोती सोना चांदी से इतने प्रसन्न नहीं होते जितनी प्रसन्नता उन्हें तुलसी अर्पण करने पर होती है। ये थी सावन मास कृष्ण पक्ष की kamika ekadashi vrat katha। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर से कीजिएगा। मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगली वीडियो मिलते हैं। राधे राधे।